सभी को मेरी राम राम। मैं आपका नन्हे पहलवान और आप देख रहे हैं baba ki khari khoti और मेरे साथ स्वयं हैं babaramdas जी। Baba जी राम राम।
जय हो, जय हो, जय श्री राम।
और Baba जी मौज है जी पूरी।
कच्चे काट रहे हैं भाई।
पर Baba जी हमारे विपक्षी दलों को तो मौज नहीं है जी। कांग्रेस और इंडिया अलायंस जी परेशान है, बौखलाया हुआ है। जैसे नहीं गली में एक वो जो पागल श्वान घूमता हुआ है, सेम वही स्थिति है सब पूरी कांग्रेस की और पूरी इंडिया अलायंस की। अभी अभी 2024 का लोकसभा चुनाव बीता है, तब इनके मुंह से एक बार EVM का रोना नहीं निकला क्योंकि इनकी निन्यानवे सीटें आ गई और बीजेपी को पूर्ण बहुमत नहीं मिला। लेकिन जो हरियाणा बीता है तो इन्होंने एक फिर से वही आलाप शुरू कर दिया है, EVM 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 कि EVM तो सेट है जी, EVM उन्होंने सेट कर रखी है जी। और राकेश टिकैत जी ने तो कहा है कि विनेश को बहुत बहुत बधाई हो, लेकिन EVM बीजेपी की बहन है। इस पे आपका ओपनिंग रिमार्क।
भाई इनकी पार्टी की गेंद, इस हरियाणा के चुनाव ने इनकी गेंद पाड़ दी, तो भाई कुछ तो रोएंगे।
हाँ जी,
तो अच्छा, अब की बार नए आइटम निकाले हैं इन्होंने EVM पे आरोप लगाने के लिए, नए आरोप लगाए हैं। एक आरोप तो इन्होंने लगा दिया 99% बैटरी थी, जहां जहां 99% बैटरी थी वहां वहां हार गए। दूसरा आरोप लगाया भाई इजराइल के लिए तो बहुत अच्छे संबंध है मोदी के, नेतन्याहू तो पक्का यार है, और नेतन्याहू तो वाकी टाकी में भी बम विस्फोट कर दे है, नेतन्याहू तो पेजर में भी बम विस्फोट कर सकता है।
जी।
तो अगर पेजर में बम विस्फोट हो सकता है, pager hack हो सकता है, तो EVM क्यों नहीं हैक हो सकती? एक ये तर्क दिया।
ठीक है जी।
दूसरा इन्होंने एक तर्क और दिया है अब की बार कि जी वोट परसेंटेज बढ़ा दी। जिस दिन 4 तारीख ने वोट पड़ी थी 5 ने, बोला उस दिन साहब ने तो बताई थी 62% वोट है, फिर अगले दिन बता दी पैंसठ, अड़सठ परसेंट, सड़सठ परसेंट, तो ये 4% वोट बढ़ा दी और उससे हम गड़बड़ कर दी। तो मैं एक एक वन बाय वन पॉइंट करते ना मैं आपको इसका जवाब देता हूं।
ठीक, हम्म,
पहली बात तो ये जो 99% बैटरी वाली जो बात है, तो कल राजीव कुमार जो चीफ election commissioner है, जब उन्होंने झारखंड और महाराष्ट्र के चुनाव की घोषणा की तो उन्होंने बताया कि भाई ये EVM में जो बैटरी होती है इसका क्या सिस्टम होता है, पहले ये समझ लो।
जी,
बोला EVM की बैटरी फोन की बैटरी की तरह चार्जेबल बैटरी नहीं है कि रोज चार्ज करनी पड़ती है, रोज डाउन हो जाए, नहीं। बोला जैसे कैलकुलेटर में बैटरी होती है ना, वैसी होती है। तो कैलकुलेटर में क्या लगता है? एक सेल लगता है।
जी।
वो सेल जब डिस्चार्ज हो जाता है तो क्या करते हैं?
बदल देते हैं साइकिल।
बदल देते हैं। तो कहते हैं कि भैया EVM की बैटरी रीयूजेबल बैटरी नहीं है, उसकी एक लाइफ है। मान लीजिए वो पंद्रह दिन, एक महीना या दो महीना या जितने दिन भी चलती हो, बोला जिस दिन डिस्चार्ज हो जाएगी उस दिन नई बैटरी लगेगी, पुरानी वाली रिचार्ज नहीं होगी।
जी।
तो पहली बात तो बैटरी का वोटों से कोई संबंध ही नहीं है और बैटरी रिचार्जेबल नहीं है, बदली नहीं जा सकती। क्यों नहीं बदली जा सकती कि भैया एक जब चुनाव जो प्रक्रिया होती है ना, अब आप हो, आपने चुनाव लड़ना है,
जी। ठीक है जी।
अब आपको मालूम है जी यो मेरा हलका है, इसमें इतने गांव है और इतने ये बूथ है, सौ बूथ हैं, तो आप जी अपने सौ एजेंट बनाओगे, सौ एजेंट बना दिए, वो ऑथराइज्ड सिग्नेटरी होंगे आपकी बदौलत।
ठीक है जी। ठीक।
तो आपने एजेंट बना दिए सौ, उनको आप बकायदा एक I card issue करोगे, चीफ election commissioner द्वारा इशू किया I card जिसपे आपका मोहर, आपका सिग्नेचर, उस बंदे की फोटो, और जितने आपने एजेंट बनाने हैं उतने ही I card election commission से इशू होगा।
ठीक।
अब आपने सौ आदमी अपने, वो तो आपके भरोसे के हैं, आपके आदमी है ना, या वो भी आरएसएस ने भेजे हैं, नहीं ना।
नहीं।
अब आपने उन सौ लोगों के I card बना के, तो चुनाव से पांच दिन पहले उन सबको बुलाया जाता है, भाई ये है आपकी मशीन, ये इसमें हम देख लो ऐसे काम करती है, ठीक, मशीन का नंबर नोट कर लो। तो एक फॉर्म होता है सत्रह, फॉर्म सत्रह में एबीसी कई किस्म के फॉर्म होते हैं, तो वो फॉर्म सेवनटीन ए शायद भरवाया जाता है। हाँ भाई अपनी मशीन का नंबर नोट कर लो, कर लिया जी। फिर उस बैटरी पे भी एक नंबर होता है, उस बैटरी का नंबर नोट कर लो, कर लिया जी, साइन कर अपने, हाँ कर लिया। उस फॉर्म की कई कॉपी होती है, एक election commission के पास जमा हो जाएगी, एक उस एजेंट के पास रहेगी, एक उस प्रत्याशी के पास चली जाएगी, ऐसे कई कॉपियां, ठीक। अब उनके सामने, हाँ भाई मशीन ओके है, ओके साइन कर, ओके। साइकिल का बटन दबाने पे साइकिल को वोट जा रहा है, हाँ जा रहा है, ओके कर। पचास वोट दबा, हाँ पचास की पचास निकली, हाँ ओके है, साइन कर। फिर सिंबल भर दिए, साइन कर, मशीन ओके है, सील कर दी मशीन, तेरे सामने स्ट्रांग रूम में जमा कर दी, नंबर नंबर नोट कर लिए, जा गरायश कर काचे काट। अब अगले दिन पांच दिन बाद चुनाव हो गया, आ जा भाई, अपने तेरे सामने मशीन काट देंगे, एजेंट के सामने। हाँ भाई अपनी मशीन देख ले, वही है ना, बैटरी नंबर वही है, सिंबल वही है, सब कुछ है। चलो अभी ये चार आदमी लेके पोलिंग पार्टी रवाना कर दी, पहुंच गए। रात में पहुंच गई पोलिंग पार्टी। अगले दिन सुबह चुनाव हुआ। अब चुनाव से पहले आ जाओ भाई सात बजे, वही मशीन है, हाँ सील इंटैक्ट है, हाँ साइन कर कर दिया, मशीन नंबर चेक कर ले, वही है ना, हाँ बैटरी नंबर वही है, चलो मॉक पोल होगी। तो मान लो अट्ठारह आदमी है, तो निर्दलीय होते उनके तो एजेंट होते नहीं, जो मेन मेन पार्टियां हैं। हाँ भाई कांग्रेस वाले तू आ जा, भाजपा वाले तू आ जा, इनेलो तू आ जा, जजपा तू आ जा, हाँ हाँ भाई अपने अपने वोट गालो। तू कितने गाले? मैंने पचास गाल दिए जी। तन्ने कितने गाले? बीस गाल दिए, तन्ने बाईस गाल दिए, तन्ने अठारह गाल दिए। लगे भाई अपने अपने याद रखियो। चलो जी चेक करो, हाँ भाई तेरे कितने लिखड़े? पचास लिखड़े जी। तेरे कितने? हाँ जितने का गाले तो उतने ही लिखड़े ना, हाँ साइन कर, मशीन ओके है। मॉक, इसको कहते हैं मॉक पोल। चलो जी फिर होने लग गया, सात बजे वोटिंग शुरू हो गई, छह बजे तक वोटिंग खत्म हो गई। हाँ भाई पहलवान कितने वोट पड़े हैं? तो पहलवान को पता आज ये अट्ठारह सौ बीस वोट पड़े, लिख के दे फार्म सत, उसको कहते हैं फॉर्म सेवनटीन सी।
अच्छा, ये इलेक्शन बीतने के बाद शाम
भाई हाँ हो गया ना खत्म, छह बज गए, वोटिंग बंद, आ जाओ भाई सारे खलीफे। हाँ भाई भाजपा वाले कितने वोट पड़े जी? अठारह सौ बीस। हाँ भाई अठारह सौ बीस पड़े सारे। इस बूथ पे कितने वोट पड़े? अठारह सौ बीस, लिख के दो। फार्म सत्रह सी बोलते हैं उसको। सबने अठारह सौ बीस वोट पड़े, साइन किए, एक कॉपी खुद ले गए, एक कॉपी election commission ले गया, मतलब पांच सात कॉपी बनती है उसकी।
साइन किए, साइन और हो गए, चलो जी। ठीक है जी।
अब ऐसे सौ बूथ पे वोट पड़े, इसका मतलब हर बूथ का सत्रह सी फॉर्म एजेंट के पास है ना, क्यों?
हम्म, एबीसी सब कुछ है उसके पास,
ए बी सी सारे फॉर्म उसके पास हैं। अब मैं विधायक जी का चुनाव लड़ रहा हूं, तो मैं अपने सारे के सारे सौ सत्रह से इकट्ठे करके वोट गिन लूंगा ना। अच्छा भाई फलाने गांव में अठारह सौ बीस वोट पड़े, इसमें पांच सौ पड़े, इसमें आठ सौ पड़े, इसमें पैंतीस सौ पड़े, एक लाख अट्ठासी हजार छह सौ साठ वोट पड़े।
जी।
फार्म सत्रह सी तक काउंट कर लिए। अगले दिन election commission का डाटा आ गया, तो जितनी तुम्हारी टैली है एग्जैक्टली election commission की टैली है। अगर election commission कहते ना भाई एक लाख अट्ठासी हजार नहीं दो लाख पैंतीस हजार पड़े, तो तुम्हारे पास तो सत्रह सी है ना, तुम दो सामने सुप्रीम कोर्ट के कि जी सत्रह सी में तो एक लाख अट्ठासी हजार आ रहे हैं, election commission दो लाख पैंतीस हजार वोट बता रहा है, चोरी पकड़ी गई।
पकड़ ली।
भाई जो तुम्हारा सत्रह सी की टैली बता रही है वही election commission की टैली बता रही, तो कौन सी धांधली हो गई?
जी।
तो ये कल से डोंगे पे गुलाल पोत के नाच रहे हैं। आठ तारीख तो बेईमानी कर दी, बेईमानी कर दी, वोट परसेंटेज बढ़ा दी, वोट परसेंटेज क्या की? अरे भाई सत्रह सी जोड़ लो ना, अगर सत्रह सी की जो टैली है उससे एक वोट भी ज्यादा है तो धांधली की है, नहीं की तो भाई आपके पास आज election commission की साइट पे किसी भी विधानसभा में कितने वोट पड़े सबका आंकड़ा है।
हर विधानसभा कहाँ पूरा पूरा पूरा। जी।
तुम्हारे पास सत्रह सी के फॉर्म आज भी हैं, लेके पहुंच जाओ सुप्रीम कोर्ट कि जी हमारा सत्रह सी की टैली तो इतनी कह रही है, ये election commission पैंतीस हजार वोट फालतू बताओ है, क्यों क्यों नहीं जाते?
जी। जी।
तो ये जितनी बकवासबाजी है सिर्फ पब्लिक के बीच में, मीडिया में इधर उधर करेंगे, ना तो election commission को तथ्य देंगे, ना कोई तथ्यात्मक आरोप लगाएंगे, ना कोर्ट में तथ्य। इसीलिए कोर्ट जब ये जाते हैं ना, कोर्ट ने पता क्या होता है, जज साहब अंदर अंदर गाली भी देते होंगे, नहीं मरे आगे फिर। अच्छा ये कोर्ट में नहीं जाते, अच्छा आखिर ये करते क्यों, सिर्फ रोला कर रहे हैं क्यों? ये सोचने वाली बात है ना। हर बार जब भी ये चुनाव हारते हैं तो EVM का आरआर क्यों करते हैं, ये सोचने वाली बात है। ये आपके मन में भी तो जिज्ञासा आई कि जब होनी जानी कुछ है नहीं, सुनवाई कोई होनी, अरे भाई आरोप में दम होगा जब तो सुनवाई होगी। हर चीज तो ऑन रिकॉर्ड है, डाटा है, हर चीज पे साले तुम्हारे सिग्नेचर है, कहां से धांधली प्रूव कर लोगे? आज से पांच सात साल पहले election commission ने चैलेंज कर दिया, आओ भाई हैकाथन करेंगे, चैलेंज करते हैं, आ जाओ हमारी मशीन को
मेरे याद है वो।
हैक करके दिखा दो, कोई नहीं गया, अच्छा ये अपनी एक मशीन बना लिया है, बोला जी देखो जी, वो केजरीवाल के पट्टे थे, कुछ कुछ कांग्रेस के भी थे, बोले जी देखो हम इसमें बटन दबाओ है तो इसमें चली जा है वोट।
पहुंचा ही नहीं था। वो केजरीवाल केजरीवाल केजरीवाल।
अरे वो तुमने अपनी मशीन बना रखी है, election commission की मशीन में हैक कर। अच्छा एक चीज और है, हमने मान लिया कि हैक हो जाती है, एक, एक election commission की जो EVM है ना, उसकी जो सबसे बड़ी खासियत है कि वो सिंगल यूज और एक ही बार उसमें सॉफ्टवेयर डाल सकते हैं आप। आप उसको खोल ही नहीं सकते, उसके नट पेचकस का अबला का सिस्टम नहीं है उसमें, आप उसको खोल ही नहीं सकते, वो सिंगल यूज मशीन होती है, पहली बात। दूसरी बात, लोग कहते हैं ना पेजर में विस्फोट हो सकता है, अरे भाई पेजर को बाहर से signal, it is like a radio, pager is like a radio, हाँ, it is a networking device.
networking device है।
EVM कोई नेटवर्किंग डिवाइस नहीं है, उससे बाहर से किसी भी तरीके से संपर्क नहीं किया जा सकता, नंबर वन।
जी।
नंबर टू, वो बाहर से कोई कमांड लेती ही नहीं है। एक बार जो उसमें डाटा फीड कर दिया उसको आप रीराइट नहीं कर सकते हैं।
जी।
अच्छा, तीसरी बात, अब ये कहते हैं कि जी आपने मशीन बदल दी, तो मशीन बदल के मान लो हमने मशीन बदल दी और उसमें 1820 वोट पड़ी थी आपके बूथ पे, वो बदलनी है, तो एक मशीन का डाटा बदलने के लिए, हर एक मशीन का डाटा बदलने के लिए, और फिर उस पे चार लोगों के सिग्नेचर भी तो है भाई, पांच सात एजेंट तो होते ही हैं पार्टियों के, चार पांच तो होते ही हैं, प्लस चार पांच पोलिंग पार्टी भी होती है, नौ लोगों के सिग्नेचर है उस कागज पे।
बड़े आराम, चार तो होते ही हैं, हम्म।
जब मशीन सील होती है तो उस सील पे उसके साथ एक कागज अटैच होता है जिसमें नौ लोगों के सिग्नेचर है। वो नौ लोगों के सिग्नेचर कहां से लाओ एक मशीन पे? और ऐसी कम से कम एक हजार मशीन होती है एक कॉन्स्टिट्यूएंसी में, तो उस एक हजार मशीन को टेम्पर करने के लिए इतनी वर्क फोर्स और कितना टाइम लगेगा?
एक विधानसभा
तो क्या हजारों लोग मिलके एक कॉन्स्टिट्यूएंसी का, हजार लोग कम से कम आपको मिलाने पड़ेंगे अपने में, तब जाके एक विधानसभा क्षेत्र का डाटा अगर टेम्पर हो जाए तो की बात कर रहे हैं, तो एक हजार लोग, वो भी सरकारी कर्मचारी, मतलब एक हजार सरकारी कर्मचारी जो भाजपा के वफादार होंगे और ये सब टेम्परिंग कर लेंगे और हुड्डा साहब को पता नहीं लगेगा, ऐसा संभव है? मतलब एक हजार सरकारी कर्मचारियों ने मिलकर कोई घपला किया और वो बात लीक नहीं हुई, तो ये सब। अच्छा, अब सवाल ये उठता है कि आखिर ये पॉलिटिकल पार्टियां इस प्रकार का आरआर करती क्यों है? भैया सबसे पहली बात, चुनाव तो गए हार, अब हमारा जो काडर है, कार्यकर्ता है, वो कहीं डिमोरलाइज ना हो जाए, उसका मोराल अप रहना चाहिए। तो उसको ये बताना ना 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 चुनाव तो हम जीते थे, इन्होंने धांधली कर दी, हम तो जीते पड़े हैं।
पहली बात। अच्छा एक बात, ये आर आर कितना करते हैं? सिर्फ दो चार दिन करते हैं, उसके बाद बैठ जाते हैं।
जी।
क्यों? कि भाई आर आर उतना ही करना है कि तात्कालिक जो मूड डाउन हुआ है ना, वो डिमोरलाइज हुआ है काडर और वोटर समर्थक, उसका थोड़ा सा मोराल बूस्ट हो जाए। पर लंबे समय तक अगर उसके मन में ये बात बैठ गई ना यार कुछ कर लो, जीतना तो उनने है, क्यों, वो तो EVM का उनके पास तोड़ है, फिर अगली बार तो जनता वोट देने ही नहीं आएगी। अच्छा, इनको तो पता है ना कि कोई EVM आए में घपला नहीं हुआ, हम तो चुनाव आ रहे हैं, क्यों? तो ये क्या करते हैं कि तात्कालिक तौर पे वोटर, समर्थक और काडर को डिमोरलाइज होने से बचाने के लिए चार छह दिन और अटेंशन डाइवर्ट करने के लिए।
ठीक।
जी।
चलिए अब बात तो मैं आपकी समझ गया, उसमें एक पॉइंट मैं जोड़ना चाहूंगा। ये जब भी EVM की हैकिंग होगी, EVM EVM पता है कहाँ करते हैं?
हम्म।
जहां बीजेपी चुनाव जीती है। अखिलेश यादव ने 2024 की लोकसभा में एक बयान दिया था, अरे हम तो अस्सी के अस्सी सीट जीत गए, इन्होंने EVM के साथ छेड़छाड़ की। तो एक बात, सिंपल सी बात है पूछने वाली, अखिलेश यादव से पूछना चाहिए कि अगर वो सैंतीस या अड़तीस जितनी भी सीटें थे, अगर उस पर EVM hack कर सकते हैं तो वो पैंसठ सत्तर सीटों पर क्यों नहीं करते?
हम्म।
फिर चार सौ सीट क्यों नहीं ले ली मोदी जी ने? भाई देश का प्रधानमंत्री और इतना डायनामिक लीडर अगर 400 सीट कह रहा था, EVM हमने हैक करी ली है, दुनिया ये मान चुकी थी, लोगों ने टिकट नहीं लिए, कोई लड़ने नहीं गया ढंग से कि हम तो हारे पड़े,
हाँ, दुनिया मान चुकी थी भाई चार सौ आएगी, चार सौ नहीं साढ़े तीन सौ आएगी।
उसके बाद भी 240 सीट रह गई। अरे ठीक है, सबको पता था कि आज जैसे एक इल्जाम लगाता है विपक्ष की, अरे लंगड़ी सरकार चला रहे हैं, कभी चंद्रबाबू नायडू आंख दिखाता है तो कभी इनको नीतीश कुमार आंख दिखा रहे हैं।
नीतीश बाबू।
तो अरे दो सौ बहत्तर तो कर लेते मोदी जी अपनी EVM hack करके।
हम्म।
चलिए लोकसभा की बात छोड़ दीजिए भाई, हरियाणा के साथ साथ जम्मू के इलेक्शन भी तो हुए थे।
हाँ।
जम्मू में तो हमने EVM hack नहीं की, वहां अखिलेश यादव के मुंह से जम्मू का नाम नहीं निकला।
हम्म।
हरियाणा के लिए बोले, यूपी के लिए बोले, कर्नाटक के लिए नहीं बोलते, केरल के लिए नहीं बोलते।
हाँ।
जहां बीजेपी बुरी तरह हार रही है वहां कभी नहीं बोलेंगे।
बंगाल के लिए नहीं बोलते।
हाँ, वहां नहीं बोलते कि बंगाल में कैसे EVM hack नहीं हुई। अरे जब EVM हमने हैक कर ही ली है, सब कुछ हमारे सिस्टम में है ही है भाई, EVM से संबंधित पूरा अगर तंत्र हमारे साथ है, अगर election commission पूरा हमारे साथ है, फिर हमें तो कोई इलेक्शन हारना ही नहीं चाहिए।
हम्म। यस। अच्छा, तो फिर आखिर विपक्ष का ये क्या, इसके पीछे उद्देश्य क्या है? देखिए, पीछे ये कह रहे थे ना कि देश को बांग्लादेश बना देना है, भारत को बांग्लादेश, भारत को बांग्लादेश बनाने के लिए करना क्या हो?
जी,
किसी भी देश में अगर तख्ता पलट करना है तो सबसे पहले वहां का जी चुनी हुई सरकार और जो उसके चुनाव पर धब्बा धब्बा लगाओ, उसको संदिग्ध बनाओ, उसको बोलो ना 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 ये तो लोकतंत्र है ही नहीं, ये तो लोकतांत्रिक सरकार ही नहीं है, इस इस सरकार को तो शासन करने का कोई हक ही नहीं है।
जबरदस्ती।
क्यों? क्योंकि ये लेजिटिमेट चुनाव जीत के आई ही नहीं है सरकार। क्यों? क्योंकि डेमोक्रेसी कंप्रोमाइज्ड थी। अच्छा, बांग्लादेश में क्या हुआ था? बांग्लादेश में शेख हसीना चुनाव जीत रही थी, तो भाई जो चुनाव जीत रही है उसके उसके चुनाव को आप खारिज कैसे करेंगे पब्लिक की निगाह में? तो जानबूझ के एक पार्टी द्वारा चुनाव का बहिष्कार कर दिया। और जो भ्रष्टाचार के आरोप में जो जितने लीडर जेल गए तो उनको बोलते कि सरकार ने पूरे विपक्ष को जेल में बंद कर रखा है, हम नहीं चुनाव लड़ रहे। अब क्या हुआ, लोगों के दिमाग में क्या इमेज आई साहब कि ना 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 ना, ये तो विपक्ष ने तो चुनाव में हिस्सा ही नहीं लिया, ये तो सरकार ने तानाशाही करके चुनाव जीत लिया, ये तो चुनाव था ही नहीं। तो चुनाव को आपने उसकी लेजिटिमेसी को खराब कर दिया और जो एक चुनी हुई सरकार को जो है फर्जी घोषित कर दिया, जबकि चुनाव का बहिष्कार खुद किया। अच्छा, अगर तुम लड़ते तो भी हारते, तो यहां पे तो ऐसा है नहीं। तो यहां पे यहां पे अब चुनाव को खारिज कैसे करेंगे, लोकतंत्र को खारिज कैसे करेंगे? बोले EVM hack. इस इस तरीके से भारत के लोकतंत्र को कलंकित करके उसको खारिज कर दिया, जिससे कि अब हमें हक है, चूंकि ये एक फर्जी सरकार है, इसके पास जनादेश नहीं है, ये एक अच्छा, मोदी को बार बार वो जो डिक्टेटर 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 कहने का जो षड्यंत्र चल रहा था वो क्या था कि मोदी की सरकार को गैर कानूनी तरीके से चुनाव हैक करके, लोकतंत्र को हैक करके सत्ता में आई हुई पार्टी, सत्ता में आई हुई सरकार डिक्लेयर कर दो, और उसके बाद सड़कों पे अराजकता करके आरक्षण के नाम पे, वक्फ बोर्ड के नाम पे, यूसीसी के नाम पे और दुनिया भर के मुद्दे एमएसपी के लिए किसान आंदोलन या आंदोलन, वह आंदोलन, वह आंदोलन करके सड़क पे अराजकता फैला दो, और सरकार तो पहले ही इलेजिटिमेट घोषित कर दी है तुमने, और सेना की मदद से सरकार को अपदस्थ कर दो।
ठीक। जीतने वाले।
ये डीप स्टेट की कॉन्स्पिरेसी है कि अगर मोदी को चुनाव में तो हरा नहीं सकते तो इसी तरीके से मोदी को हटाया जाए, ये षड्यंत्र।
लेकिन आपको एक बात बता देता हूं बाबा जी, दर्शक भी सुन रहे हैं, ये सब इनकी फेल्ड पॉलिसीज हैं। ये हर चुनाव के बाद ऐसे ही आरआर मचाते हैं।
नहीं नहीं नहीं, अब मैं मुझे एक इसमें एक डिजाइन दिखाई दे रहा है।
अगर दो हज़ार उनतीस में भी मोदी सरकार की लोकप्रियता ऐसे ही बनी रही तो हो सकता है कि कांग्रेस या कोई बड़ा विपक्षी दल अगले चुनाव का बहिष्कार करे, चुनाव ही न लड़े, सिर्फ इसलिए।
जी।
और भाई क्यों, उसको तो मालूम है जीतना तो है ही इन्होंने, इसलिए हम तुम चुनाव ही मत लड़ो, जिससे कि चुनाव को फर्जी, इलेजिटिमेट, लोकतंत्र का हरण घोषित किया जा सके, जिससे कि एक चुनी हुई सरकार को खारिज किया, डिक्टेटर घोषित कर दिया जाए, जबकि बहिष्कार ये खुद करेंगे।
ठीक। डिक्टेटर घोषित कर दिया। ठीक।
ये दो हज़ार उनतीस में ये कर सकते हैं।
ये आपने एक पॉइंट रख दिया कि ये हो सकता है ये चुनाव ही न लड़े।
हाँ, दो हज़ार उनतीस वाला
और लेकिन जहां तक आपने एक बात की ना कि सेना की मदद से एक कूप करके सर कब्जा कर लेना या मैं भारतीय सेना को जानता हूँ, ये बांग्लादेशी या पाकिस्तानी या इस टाइप की सेना नहीं है जो अपने देश के प्रधानमंत्री या राष्ट्रपति के खिलाफ कूप कर दे और गृह युद्ध करके या इस टाइप का कुछ भी करके, तो ऐसा कुछ भी नहीं होने जा रहा है बाबा जी, निश्चिंत रहिए। और जहां तक मुझे लगता है कि दो हज़ार उनतीस में फिर मोदी जी के नेतृत्व वाली ही सरकार भारत में आएगी।
ठीक है, वो तो सब समय बताएगा, पर कुल मिला के इनकी जो कोशिशें हैं भारतीय लोकतंत्र को, election commission को और EVM को बदनाम करने की, उनमें कोई दम नहीं है। मैंने तथ्यात्मक रूप से एक एक पॉइंट आपका क्लियर कर दिया।
ठीक है दर्शकों, इसी के साथ इस चर्चा को हम विराम देते हैं। बाबा जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम।
जय श्री राम, जय जय श्री राम।